नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Delhi में आम आदमी पार्टी टिकती हुई नजर आ रही है। आम आदमी पार्टी का ज्यादा जोर दिखाई दे रहा है। बेशक वो अभी तक अपने आंकड़ों तक नहीं पहुंच पाई है जो पिछले विधानसभा चुनाव में उन्होंने सेट किया था, यानी कि सड़सठ सीटें, अभी सत्तावन सीटें ही है, लेकिन अभी ये पूरी तरह से आंकड़े आए नहीं हैं, अभी भी आते जा रहे हैं। अभी कितना बढ़ते हैं इनके आंकड़े ये देखना भी दिलचस्प होगा, लेकिन एक तरीके से वहां तक टारगेट तक नहीं पहुंच पाई, लेकिन जीत जरूर दर्ज करती हुई नजर आ गई है और भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले में बहुमत साबित करती हुई दिखाई दे रही हैं। और जहां भारतीय जनता पार्टी ने अपना एक रिकॉर्ड सेट किया था, जिसमें अमित शाह से लेकर मनोज तिवारी, कपिल मिश्रा, इन तमाम लोगों ने ये दावा किया था कि हम पैंतालीस से पचपन सीटें दर्ज करेंगे, दिल्ली में पचपन सीटें जीतकर हम दिल्ली पर राज करेंगे और दिल्ली की जनता ने हमें पसंद किया है, इसलिए पचपन सीटें तो हम लेकर ही जाएंगे, ऐसा दावा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किया गया था। अब ऐसे में ये दावे खारिज हो गए और इनके दावे इन पर ही भारी पड़ गए। लेकिन जहां पर arvind kejriwal ने अपने काम के भरोसे चुनाव प्रचार किया, रिपोर्ट कार्ड से लेकर गारंटी कार्ड से लेकर मैनिफेस्टो, सब तमाम जगहों पर उन्होंने अपने काम का जिक्र किया, क्या-क्या उन्होंने काम किया और क्या-क्या आने वाले वक्त में काम करेंगे, ये सब का जिक्र उन्होंने किया और उसके बिना पर उन्होंने चुनाव प्रचार किया और चुनाव भी लड़ा और सत्तावन सीटें जो अब जीतते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कि उनका काम दिखाई भी दे रहा है, जनता को पसंद भी आ रहा है और यही काम लगातार चलता भी जाएगा, ऐसा दावा arvind kejriwal ने किया भी था। और ये भी कहा था कि कोई भी पार्टी जीते काम दिखना चाहिए, तो कोई भी पार्टी तो नहीं, सिर्फ arvind kejriwal फिर दिखने वाले हैं और उनके काम भी फिर दिखने वाले हैं। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि चुनाव परिणाम अभी आ ही रहे हैं, उससे पहले ही arvind kejriwal ने एक और काम शुरू कर दिया है, एक और दावा पेश कर दिया है कि हम ये काम करेंगे। यह है राष्ट्र निर्माण की बात, जहां पर arvind kejriwal ने साफ तौर पर जाहिर कर दिया है कि अब हम इस पर कार्य करते हुए देखे जाएंगे। तो एक तरफ भारतीय जनता पार्टी सिर्फ तंज और सिर्फ आरोप और सिर्फ मुद्दे ढूंढती रह गई, arvind kejriwal ने काम किया और काम के बिना पर आगे बढ़ती हुई निकल गई। तो अब राष्ट्र निर्माण को लेकर arvind kejriwal के मुख्यालय के बाहर वहां पर पोस्टर भी लगाए गए कि राष्ट्र निर्माण के लिए सहायता लेने के लिए नंबर भी दिया गया था। ये सब तमाम चीज़ें वहाँ लिखी गई कि इन के लिए सहायता दी जाएगी। ये तब सब चीज़ें हुई और उस बिना पर मनीष सिसोदिया ने ये दावा किया कि हमने मैनिफेस्टो में भी जिक्र किया था कि राष्ट्र निर्माण के लिए हम काम करेंगे। और जिन स्कूलों में हैप्पीनेस क्लासेस चलाई जाती थी और जिन गवर्नमेंट स्कूल में स्मार्ट क्लासेस चलाई जाती थी, कंप्यूटराइज तरीके से पढ़ाया जाता था, इन तमाम चीज़ों में सुधार किया था दिल्ली सरकार ने और arvind kejriwal ने। उसी को लेकर मनीष सिसोदिया ने दावा किया है कि अब हम देशभक्ति से लेकर तमाम चीजें भी स्कूलों में पढ़ाएंगे और कितना सुधार कर सकते हैं राष्ट्र निर्माण को लेकर, वो सब भी काम करते हुए हम देखे जाएंगे। तो यहाँ पर arvind kejriwal ने दावा कर दिया है और वो दावा इतना बड़ा है कि उनके ऑफिस के बाहर जश्न भी बनने लग गया है। उनकी पत्नी का भी जन्मदिन है तो इस मौके पर दोगुनी खुशी मिलती हुई यहाँ पर केजरीवाल को और उनके परिवार को भी मिलती हुई नजर आ रही है। जहां पर भारतीय जनता पार्टी ने दावा किया था वो दावा खारिज हुआ है, उनके वादे खारिज हुए हैं, इनके इरादे भी खारिज हुए हैं। तो अब ऐसे में आम आदमी पार्टी अपनी पत्नी को और अपने परिवार को और पूरी दिल्ली को जीत देती हुई नजर आ रही है और ये खुशी देती हुई नजर आ रही है। इन तमाम चीजों को लेकर आपका क्या कहना है कि arvind kejriwal तो जुट चुके हैं काम में और अभी से उन्होंने अपने काम की शुरुआत कर दी है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ना तब काम था ना अब दिखाई दे रहा है। तो अब ऐसे मुद्दों को लेकर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए spn9news।